कि सरल भारत की प्रसासनिक बारता में एक बार फिर स्वागत है दूस्तों आपका जैसे कि हम हर बार देश के विविन्य चेत्रों से प्रिशिद्य परसनालिटी जो अपने चेत्रों में बहुत बहुतरीन काम कर रहा है उनको आमंत्रित करते हैं और उनके अनुबहुत दर्सा को के साथ साज़ा करते हैं उसी क्रम में आज हमारा एक और बहुत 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 बहुतरीन दिन है जिसमें हम respected DGP उत्राखंड Mr. Asob Kumar sir को आमत्रित किया है sir आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं सबसे पहले सीधा प्रेशने करूंगा मैं एक आई आई टीन से बात कर रहा हूं मैं एक राइटर से भी बात कर रहा हूं मैं एक मॉटिवेटर से भी बात कर रहा हूं साथ ही साथ एक प्रदेश के पुलिस के मुखिया से भी बात कर रहा हूं तो सर कैसे अनुभा रहे कि अब भी आपके द्वारा एक लगातार बहुत अच्छा काम किया जा रहा है जो आपकी सोचल मीडिया पर देखा जाता है जो होसला अभियान है अभी उसके बारे में सर आप हमारी दर्सकों को बताइए कैसे उत्राखंड की लोगों को उसमें इंवाल्व किया जा सकता है ज महती कठिन काल है और इसमें बड़ी आपदा है महामारी है सबी लोग परिशान है चंक्रमाण की दर पहली वेव से च्छे कोना ज्यादा है और ज्यादा थी अब तो धलान पे आ गई और जो है पुलिस वाले भी परिशान है उनकी फिमलीजी परिशान है पुलिक भी हिस्से कि हम लोग जनता के मदद से जिव जो लोग बैस कर सकते हैं उनके सहयोग से ऐसे लोग के मदद करें जिनको मदद के आउक सकता है और इसके लिए ने तहने को नुर्षा के अंदर बनाया और ऐसे करकेमने कहीं हजार 2700 leg lime ददो कर दे हैं अभी तक कर दे हैं जो तरह यह भी है कि इससे की कम से कम हम लोग गॉतिवेटिड रहते हैं हमारी पुलिस की जवान मोटिवेटिड रहते हैं उनकी प्यंदिश का भी होस्ला बना रहे हैं का मनोबल ना तूटे चो कौरोणा साक्रमित हैं वह भी हम पॉजिटिव आ कटिन समय में सब का होसला बनाए रखने की वाइद है और उसके माध्यम से सब लोगों ने पॉजिटिव ली बेनिफिट किया है सब्सक्राइब करना चाहूंगा आपकी किताबों से रिलेटेड जो खांकी में इंसान करके किताब है अभी आपकी फेजबुक बॉल पे सर उसकी एक समीच्छा भी पड़ी है वो भी काफी प्रसिद्ध हुई है सर मैंने उस किताब को पढ़ने की कोशिस की और जाना सर उस द हया दो रहा है उनको ऐसा लग रहा है कि मैं देख रहा हूं सीन कर रहा हूं उसमें सर आपने कुछ अपने दुवन्धों की चर्चा की है कि बहुत सारे दुवन्ध तहें क्या होगा यह नहीं होगा और सर आज जब आप इस मुकाम पर हैं तो मैं जानना चाहता हूं कि उन डिस्टिक ट्रेजिंग के लिए मैं इलहाबाद आये ऐसे चार महीं को सुरी होती है चार महीं ना फिर हैधरबाद वह ट्रेजिक ट्रेजिंग की लिए इलहाबाद पहुंचे तो वह नज शुरुआ थे दोर में मुझे बहुत सरे इसारी हो के तो मेरा कहना है कि इन मानमर्यादाओं के सामनती है उसके जो पावर कोरिडोर से उसके बीच में रह करके क्या हम इंसान बने रहेंगे, रह पाएंगे, वो दून्द है. मेरे खाल से वो दून्द आज खतम है कोई कि पुरी अच्छी तरह से पोलिस में आके रहें कि आपने नहीं से संभव है. यह हमने तीस साल के सेवा काल के बादा जब कह सकते हैं इसी तरह से दूसरा मेरा द्वन्द था उसमें मैंने में इसे कि तहीं मैं गलत जगे तो नहीं आ गया हूं अर्थ सत्य को मैंने कोट किया है चकर विए को कोट किया है कि जो हम सोग रहे थे कि वही पुरे आई टी के लिए के अज़ासरों पुद्ध य़िछ आने में कोई सामति सिस्टम होता है स्यूर्श सिस्टम वह तो मैं अपने अधिकार है visão मेरे लगे तो कि मैं किसी चकण में तो नहीं पंछ गया हूं कि जो मैं चाहता था करना और नहीं कर पाश हूं तो वो भी मुझे लगता है कि अगर आप चाहते हैं करना तो जरूर कर सकते हैं यह सिस्टम में इतने ज्यादा स्कोप है आपको करने का यह अलग बात है कि अगर आप खुद ने चाहते तो आप धीरे-धीरे अगर ऐसा होता तो फिर आप उस रंग में ढ़ल जाएंगे किन्तो अगर आप शुरू से केरफूल आएं तो आप अपने उपर गलत रंग नहीं चड़ने देंगे और आप अपने रंग को ही जिंदा रखेंगे आखरी तक तो वो जो दौन था कि कहीं मैं गलत जगे तो नहीं साहिता करने का बहुत जादा स्कूप है और इस से पुलिस से अच्छी इस काम के लिए कोई और सर्विस नहीं है अगर आप लोगों की साहिता करना चाहिए प्रेमी हैं तो वो लोग जानना चाह रहे हैं युवा है स्पेशली कहरें कि सर आप कौन सी किताबे पर फर करते हैं आप किनको पढ़ते हैं और एक डीजी पी के तोर पर आप अभी क्या पढ़ते हैं कौन सा साहित पढ़ते हैं मेरे इंट्रेस्ट जो है लाइफ में पढ़ने में चेंज मी होते रहे हैं और मैंने मतलब हिंदी साहिते भी बहुत पढ़ा है परिमचंद जी से लेकर के अगे से लेकर के मुक्ति बहुत से लेकर के मैंने हिंदी साहिते काफी पढ़ा है और फिर मैंने हिंदी के माध्यम स बंगाली शाहिद तो बहुत बढ़ा है शरचंदर मेरे फेवरिट रहे हैं किसी फेज में वह बहुत फेवरिट थे मैंने रस्यान लिटरेचर बहुत पढ़ा है वो भी हिंजी और इंग्लिस दोनों के माध्यम से दोस्तों विस्की वेगरा वो भी मेरे बहुत ही फेवरिट कि टोल्स्टोई को लोग बहुत बढ़ा हो करते हैं मैंने टोल्स्टोई भी पढ़ा है बट मुझे दोस्तों विसकी जादा अच्छे लग लगए इसी तरह से मैंने इंग्लिस लिटरेचर भी बहुत बढ़ा है करके और चाल्स इंडियन राइटर जिसको आप सबसे ज्यादा पशंद करते हैं और इंडियन राइटर दिक वी जिसमें चेंज वता रहता है अच्छा पॉइंट करता है एज के साथ में चेंज होता उन दिनों कुछ और पसंद था महावारत का आज कुछ और पसंद है तो दस्मी के बाद में रेट रेगुलर ली पढ़ रहा हूं कि एक स्टेज जो मुझे सरे चंदर बहुत थे आज यह मुझे अच्छे लगते हैं शायद पर उतना ना पढ़ लिया उसकी जादा पढ़ने हैं तो डिपेंट करता है जैसे आज की तारिफ में आज की तारिफ मे इसमें मेरा इंटरेंस्ट है आज करें मनुझ बाच पई शिनॉली पर जो निकली है शिनॉली की जो खुदाई हुई है उस पर उनका काफी अच्छा वाया है एपिसोड तो उस तरह की चीजों मेरा इंटरेंस्ट है तो मतलब कहीं नहीं लिट्रेरी साइटिव वर्ड से ज जो हमारे एपिक्स को या इतिहास को इतिहास को कथा के रूप में प्रस्तुत करते हैं आप समझ रहे हैं जैसे सोमनाथ सास्त्री जी की सब्सक्राइब करते हैं और उस समय की संस्कृति साइट है और समय की समाज का और कहीं नहीं है और वह आइडिया भी लगता है ना जब सोमनाथ की अटाक हुआ तो उन जिनों भारतिया ससाइटी क्या थी किस तरह का महौल था तो उसका चितरन आपको देखने को कि याती करके किताब है खंडी करके अरटी होता रहा हुआ अपनी जवानी देदी अपने फादर को उसमें ऐसी बहुत सारी मैंने का बहुत वेराइटी की चीजे में पढ़ता रहता था हां एक दुनिया समाना अंतर किताब सर आपने साइट पढ़ी होगी मुझे आसा है यह मुझे नहीं कहानिया है यह किनों ने लिखे राजयंदृयादव जी अभी बरतमान में यूपियस्ट इसलबस में है हिंदी साहत में है अच्छा अभी इन लगए लगी यूपियस्टि में लगी तो अभी भी लगा हुआ है अच्छे प्रशन आ रहे हैं एक जर से पूंचने सब आप चामोली में एस पी थे उस समय पूरे उत्तराखंड में काफी उपद्रव हो रहा था लेकिन चामोली सर सबसे सांत जिले में गिना गया था सांत जगाय में था तो आपने उस समय एक यंग थे आप काफी यंग तो चीजें किया कुछ रणनीती सब्सक्राइब पर वर्तित और हमने उसमें शुरू से एक स्टेंड लिया कि हम राज्य निर्मान के विरोध में तो है नहीं उन दिनों यूपी के पार्ट थे उपर जो है राश्पती जी सबको भेज़ते रहेंगे आप हमारा यह की विंते है कि हमारी आपकी कोई टकरहाट नहीं जब तक आप आंदोलन शांति पूरव करेंगे तो पुलिस लोगों ने हमारी बात मानी तो हमारे आंदोलन पूरी तरह शांति पूरव चला फिर एक तो ऐसे में थोड़े से लोग एजिटेटेड हुए है बहुत ज्यादा लोगों में गुस्सा था सभाविक भी तो हमने उसको भी एक दो दिन आसानी से शांत होने दिया उसे को और फिर उसको और ठंडा करने के लिए हम लोगों ने एक परकार से स्पोर्स डिप्लोमेसी कि हमारी पुलिस में हमने कभी उनके साथ क्रिकेट खेला वो सब जो है पॉजिटिव रहे और सबसे बड़ी बात है कि तो हमारे इसलिए आंदोलन शांति पून रहा है हर चेका लगबग डेथ ही उस चमोली में कोई एक भी वैस्तिक नहीं कि आपका जो पुलिस में जो आपका वो देखा जा रहा है मतलब काफी समाज से वावें इंवॉल्व रहते हैं बहुत ज्यादा सोसल मीडिया पर आपको बहुत सारा यह वाप फॉलू करता देख रहा है जो कम्यूनिटी पुलिसिंग है वो सर उसको आप कैसे देखते हैं यह समाज से कैसे जोड़ती है पुलिस को और क्या कहना चाहेंगे सार बहुत सारे यूपीस से एस्परेंट मेरी एंटर्व्यू देख रहे हैं सब्सक्राइब तो आप उन लोगों से क्या कहना चाहें कुम्यू पुलिसिंग परकार से कम्यूनिटी के लिए पुलिसिंग प सब्सक्राइब करते हैं तो समय समय से चल रहे हैं मतलब थानों में सब्सक्राइब करेंगे उसक्राइब करेंगे बहुत बड़े के लिए पुलिस की इमेज कहीं ने कहीं थोड़े डरावनी टाइप की इमेज बनी हुई है बलगी हकीकत में ऐसा नहीं है बहुत सारे लोग काफी डरते हैं पुलिस के पास जाने जिए पुलिस कहीं से बच्चों को भी हमारी समाज में बताया जाता चुप हो जाओ परना पुलिस हाज जाएगी तो यह सारे यह कैसे कर सकते हैं सरह हम लोग और आप लोग क्या परियाज करते हैं इस चीज को दूर करने के लिए ऐसा नहीं कि ऐसा परसेप्शन है और ऐसा परसेप्शन गलत है कहीं नहीं कहीं उसकी सबसे बड़ी बैक्ग्राउंड तो हमारी अतिहासिक प्रिश्ट होई है क्योंकि आजादी इस लिए उसके पास्ट हैं फार से उसटम के लिए घाट मैं ध्राट को लॉपर हम लोग जो है। कराने के लिए किसको बदमासों को शरीफ आदमे को तो यह फर्क जो है करने की जरूर जो पुरानी इस्टोरिकल लिए उसको तोड़ने बहुत समय लगेगा और हमारे बहुत से लोग हैं जो आज भी गलत कती विद्यों में रहते हैं मैं नहीं कहता पुलिस के लोग 100% सही करत किन्तों जो इमेज ज्यादा खराब है पुलिस उतने खराब नहीं खराब लिए उससे बहुत आगे आगे हैं और आज की तारिफ में हम तो यह स्टाइब लेते हैं कि ऐसे पुलिस बनाए जिसमें आम आजमी को देख करके पुलिस को देख कर कुशी मैसुश दर्मी कुशी मैस कि पुलिस आगई हमारी साहता होगी हमारी बात सुनी जाएगे आदमी ठाने जाने से डर हैं हमने आर थाने में सीची टेवी लगाते हैं तो वहां किसी तरह का मिस्च बेवेरब नहीं हो सकता तो अपनी शिकायत दर्स कराने में डरें ना, उसे भरोसा हो कि मैं जाँग अधिकतर भारत में सपना पालते कि मैं आई येज बनूँ आइपी हेच बनूँ और सबोर सोचते हैं मैं जाकर ऐसा चेंज कर दूँगा पूरी पूरी पूलिस्बशन कर दूँगा कर धो मैं अब से सीधा परश्रम कराई हैं आप बन गए हैं और अब आप क्या एंसा एक चेंज करना चाहेंगे पूरे सिस्टम में जो आपके मन में हो आपको लगता हूं कि मैं यह चीज चेंज कर दूं तो साथ अच्छा हो एंसा कुछ सर आपने आप भी विद्धार्ती जीवन में होगे तब आपके मन में होगा अब बिल्कुल सही बोला आपने जो मैं इससे पहले बोल रहा था वही मैं चाहता हूं जी आप समझे लेना कि पुलिस का डर बदमासों में हो शरीफों में नहीं हो ठीक है और उसको जो है पुलिस जो है विक्टिम ओरिंटेंट पॉलिसिंग करें केंदरी तो मैंने हमेशा आ जाट सामी उनके खता हो जाए और वो जन सेवक के रूप में सबके सामने हैं और वो पिरित के अंदरी फोलिसिंग करें यह मैं इतना बड़ा चैट चाहता हूं मैं बस अंतिम प्रशनों पर आता हूं मैं सब चाहता हूं कि पहले एक दर्शक का प्रशने ले लेता हूं आपने कैसे सुच्वेशन को डील किया कितना मत्रब उत्रा खंड सर्वकार की लिए क्या कुछ कहा गया इसको कैसे डील किया सर आपने कि पहली बात कि उत्रा कुम्ब से जो है कुरोना का बहुत सुपर स्प्रेड हुआ उसको कोई भी आगड़ा सपोर्ट नहीं करता है उसके कई सारे कारण है नमबर एक तो भीड जो है जो पिछले हो देते उनसे वन टेंथ भीड़ाई जो 2010 के कुम्ब था उसमें एक लाक लोगा है एक दिन इस बार तो उसका एक बटा दसवन दिलाई नमबरें नमबर दो हरिद्वार के आखड़े कुम्ब से जो पीक डेस थे कुम्ब के 12 अबरेल और 14 अबरेल दो दिन उससे पहले के कुम्ब के दुरान के और कुम्ब के बात की 15 इन तीनों स्टेजिज मे जो कोविट क्या करें जबकि 50,000 टेस्ट हो यह भी ने कि हमने टेस्ट एग हजार करा और पचास हजार उन तीनों में हरद्वार की पोजिटिविटी रेसों पूरे परदेश से कम है पूरी नेशनल अबरेज से कहीं ज्यादा कम है इसी तरह से डेस ज्यादा कम है तो वहां के रोज के पांदस केस भी नहीं थे अब समझ रहे हैं उसका बहुत बड़ा फर्क पड़ता है या तो यहां पे साथ हजार होते तब कुम हो रहा होता तब बहुत बड़ी गलग बात तो पहली बात वहां वायरस स्टेज में बहुत कम था दूसरी बात हम लोग बोटर पे टेस्टिंग करवाते थी ठीक है तीसरी बात जो है जो मैंने का पोजिटिविटी रेट ओर जो है ओर आज तक भी हरुदवार के लोगास्ट है तो अगर ऐसा हुआ होता एक और बड़ी बात इसने का कि नहीं आप चेक कराई देरादून में तो बहुत फैला महीं में बहु इन नहीं कि शुपर स्प्रेड कि यह जरूर है कि पुछ एक पर्टिकुलर जगह पे कुछ संक्रमित मिले उनका कुछ नों को चशार होगा फैला जूरूर फैला होगा और सुपर स्प्रेड किया वह थ्योरी कला था आप एक और बात बताए हरिद्वार का खाली हरकी लंबे घाट है कोई बंद कमरा नहीं है कि कोई बड़ा होल हो उसमें एक अजार पांच जार लोको ना थारा किलोमेटर खुले आसमान के नीचे तो आराम से एक-दो लाख आदमी खैल जाएगा तो आप देखें ना थारा किलोमेटर के एरिया में तो आपकी इतने परवड जील नहीं है जो अपना है उसके बाद चला गया कि तो मेरे विचार से कोई भी आखड़ा इस बात को सब्सक्राइब करते रहते हैं पर मेरे अपने असेस्मेंट में ऐसा सही नहीं है मैं सर अपनी अंतिम प्रेश्ण पर आता हूं सर जैसा बॉलीवुड में कहा जाता है कि अनिल कपूराज भी जैसे सुरू में थे बैसे दिखते हैं और सर आई पीएस में कहा जाता है आप भी सर बिलकुल बैसे योवा के योवा दिख रहे हैं तो मैं चाहूंगे सर इस प् है उन चीजों को सक्के से अलग करें और आप युवा से क्या कहना चाहिएं साविरां तेंपरेश्ट पहले तो मैं कौंगा भी मैं लख्यों है अभी तक भी युवा दिखता हूं दूसरा यह है कि इसके पीछे कहना कई स्पोर्ट्स का मेरा एक वह जरूर है मैं डेडी जो तो उसमें मैं 20-22 घंटे बाहर रहता तो तेश्वा घंटा में यह निए कि मैं आके सों पहले एक घंटा खेल लो तो उससे ज्यादा रिलिव मिलेगा यह मेरी सोच रहे है बोड़ी जो है आपकी फिर से लाइन पर आ जाए एक तो बहुत दूसरा मैं पोजिटिविटी में बहुत विश्वास रहता है वह सारे लोग हैं जो कहीं न कहीं हमारे जो कल्चर है देश की उसमें आगे पीछे आपके लगे रहे तो मैं नेगीटिविटी बें नहीं जाता और नेगीटिव चीजों को छोड़ता जाता हूं लाइप में और पोजिटिव चीजों पे बहुत सारी दर्शक सब निश्चत और पर प्रेरित होंगे और वो सीखेंगे सर आपके सबक को आपके अनुबाव को और बहुत ज्यादा सार्थक चर्चा हुई सर आपकी मैं तहे दिल से बहुत-बहुत आभात प्रगत करना चाहूंगा आपका पूरे सरल्बार परिवादि प्रवासर अम्जट ने किलिए सब्सक्राइब आपके। ताम झाहर वाजोंगे लिए सब्सक्राइब। सब्सक्वादिक वाजए यांगलिटर ने खिए ताम झाहरा जाए तरिए प्सक्राइब।